हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे GT vs SRH gujarat titans और सनराइजर हैदराबाद के बीच में आईपीएल 2024 का जो मैच नंबर 12 खेला जाएगा, इसको इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। ये वीडियो आप लोग कंप्लीट वॉच करना, because इस वीडियो के अंदर हम लोग देखो दोनों टीम्स के प्लेयर के साइड से, यानी कि दोनों टीम्स के साइड से कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इस मैच में आप लोग अपनी टीम में कौन से ग्यारह प्लेयर्स को बैक करके चलोगे, किसको कैप्टनसी पे रखोगे, किसको अपनी टीम में वाइस कैप्टनसी पे रखोगे, सारी चीज़ें कवर करेंगे। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के साथ साथ यहाँ पे डिस्कशन करेंगे कि इस मैच के अंदर आप लोग अपनी टीम में as a trump card player किसको ट्राई कर सकते हो। ट्रंप कार्ड का मतलब ये रहेगा भाई, देखो ऐसा प्लेयर जिसका सिलेक्शन कम रहेगा, लेकिन वो प्लेयर अगर आप लोग अपनी टीम में ट्राई करते हो तो कहीं ना कहीं आपके लिए एक बढ़िया डिफरेंशियल पिक बन के जा सकता है और शायद आपको एक तरफा विन भी करवा सकता है। तो कौन से प्लेयर पे आप लोग रिस्क उठा सकते हो? देखो ट्रंप कार्ड प्लेयर का भी आपको थोड़ा सा संभल के यूज करना पड़ेगा, ऐसा ही नहीं कि आप लोग किसी भी प्लेयर को ट्रंप कार्ड प्लेयर में यूज कर पाओगे। या तो एक ऐसे प्रॉपर बल्लेबाज को यूज करो जिसके प्रॉपर बल्लेबाजी के चांस हो, या फिर ऐसे प्रॉपर गेंदबाज को यूज करो जिसके प्रॉपर गेंदबाजी के तीन से चार ओवर करने के चांसेस हो। ठीक है, आगे वीडियो में सारी चीजें बताऊंगा किसको आप लोग एज ए ट्रंप कार्ड में रखोगे। लास्ट मैच अपना ट्रंप कार्ड प्लेयर था भाई वेंकटेश अय्यर, जिन्होंने 50 प्लस रन की पारी खेल के भाई हमें एक तरफा विन करवाया था। और आरसीबी और केकेआर के बीच में जो मैच था उसमें देखो सत्रह कॉन्टेस्ट मैंने ज्वाइन करे, सोलह कॉन्टेस्ट के अंदर मैं एक तरफा विन करके आया था। ठीक है, उसके स्क्रीनशॉट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, आप लोग वहां से भी देख सकते हो। तो अपना जो फोकस रहेगा इस मैच में वो रहेगा भाई जीटी और एसआरएच के बीच में जो मैच खेला जाएगा, इसमें आप लोग अपनी टीम में कौन से ग्यारह बेस्ट प्लेयर पिक कर सकते हो, सारी चीजें कवर की जाएंगी। वीडियो आपको कंप्लीट देखना है। दोनों टीम्स के परफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों टीम्स इस सीजन देखो दो दो मुकाबले खेल के अपना एक एक मैच यहाँ पे वोन कर चुकी है और एक एक मैच अपना हार चुकी है। मतलब एक एवरेज फॉर्म करती हुई दिखेगी दोनों टीम्स आपको यहाँ पे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं, इस वीडियो के अंदर आपके लिए पांच हज़ार रुपीज़ का फ्री गिव अवे रहेगा भाई। ठीक है, गिव अवे के अंदर आपको पार्टिसिपेट जरूर करना है। गिव अवे के लिए मैं आपके वीडियो के अंदर कहीं पे भी तीन क्वेश्चंस करूंगा और तीनों क्वेश्चंस के जो आंसर रहेंगे वो आपको कमेंट सेक्शन के अंदर करने हैं। ठीक है, हम लोग यहाँ पे देखो दस विनर अनाउंस करेंगे, जहाँ पे पाँच सौ रुपये हर एक विनर को मिलेंगे अगर आपके तीनों आंसर सही होंगे। मान लीजिए किसी के आंसर सही नहीं भी होंगे तो मैं एक रैंडम कमेंट पिक करूंगा और जिसका भी नाम आएगा उसको दो सौ रुपये फ्री में भी मिलेंगे। ठीक है, तो कमेंट आपको जरूर करना है। गिव अवे के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए एक चीज़ कंपलसरी रहेगी कि सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है। लाइक करने के साथ साथ चैनल पर रहे हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच के वीडियोस आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। ठीक है, तो गिव अवे के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लीजिए। Telegram Channel का लिंक दोस्तों आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में पिन कमेंट है वहां पे मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगी देखो टॉस होने के बाद फाइनल टीम में कोई भी चेंजेस वगैरह होंगे आपको सारी अपडेट आफ्टर टॉस हमारे Telegram Channel पर अपडेट की जाएंगी। तो कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में पिन कमेंट है वहां पे लिंक मिलेगा, सिंपली क्लिक करके आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। यहाँ से बात करते हैं दोस्तों मैच के बारे में। सबसे पहले वेन्यू की बात करते हो, नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद के वेन्यू पर यह मैच खेला जाएगा। अब अहमदाबाद का जो विकेट रहेगा इसकी एक खास चीज आपको बता दूं, यहाँ की जो बाउंड्रीज रहेगी ना भाई, ठीक है, बाउंड्रीज आपको थोड़ा सा बड़ी देखने को मिलेगी। अब बाउंड्रीज बड़ी रहेगी तो एक चीज आप लोग ये मान के चलो कि कहीं ना कहीं भाई बॉलर्स के लिए चीजें यहाँ पे फेवरेबल हो सकती है, क्योंकि बल्लेबाजों को बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पे भैया टाइमिंग के साथ में बल्लेबाजी करनी पड़ेगी। अगर मिस टाइम भी शॉर्ट होगा ना तो डेफिनेटली यहाँ पे विकेट जाने के चांसेस बन सकते हैं। ओवरऑल मिला के देखा जाएगा एक अच्छा बैटिंग सरफेस रहेगा जहाँ पे आप लोग कम से कम एक सौ सत्तर का एवरेज स्कोर जरूर मान के चलना। अब देखो चाहे वो बात हो भाई यहाँ पे जीटी की टीम की या फिर बात हो SRH की टीम की, SRH की टीम ने तो भाई लास्ट मैच में 277 रन भी बनाए थे जो कि आईपीएल हिस्ट्री का सबसे बड़ा स्कोर था, लेकिन हर मैच में उस प्रकार की बल्लेबाजी नहीं देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ भी आप लोगों को थोड़ा सा अपने माइंड में लेके चलनी है जब भी आप लोग टीम सिलेक्शन करोगे, ठीक है। नॉर्मली देखोगे एक अच्छा बैटिंग सरफेस रहेगा, अच्छा विकेट रहेगा तेज गेंदबाजों के लिए, और ये चीज़ कहीं ना कहीं बिल्कुल परफेक्ट बैठेगी इस मैच के अंदर, ठीक है। फास्ट जो गेंदबाजी रहेगी वो स्पिन के मुकाबले इस मैच में कहीं ना कहीं एक बड़ा रोल प्ले करके जा सकती है। ओवरकास्ट कंडीशंस रहेगी। एवरेज स्कोर पिछले पाँच टी ट्वेंटी का एक सौ छियासी के आसपास है, लेकिन मैंने आपको बताया कि कम से कम आप लोग एक सौ सत्तर का स्कोर मान के चलना, क्योंकि जिट्टी की बात हो तो भाई अब तक देखो दो मैच में वो उतना जो बेहतर परफॉर्मेंस है वो नहीं कर पाई। SRH की टीम जरूर दोनों मैच बढ़िया खेली और एक मैच तो भाई साहब लाजवाब बल्लेबाजी थी जिसकी तो शायद किसी ने एक्सपेक्टेशंस भी नहीं की होंगी, ठीक है। और पिछले अगर मैं बात करूं यहाँ पे दस मुकाबलों की, तो पिछले दस मैचेस के अंदर भाई जो फास्ट बॉलर है उन्होंने इस वेन्यू पे नवासी विकेट लिए, तो जो स्पिन गेंदबाजी है उसने केवल पैंतीस विकेट लिए, ठीक है। मतलब डबल से भी ज़्यादा आगे आपको यहाँ पे फास्ट बॉलिंग देखने को मिलेगी स्पिन के कंपेयर में, इसलिए आपको बोला कि इस वेन्यू पे जो फास्ट बॉलिंग रहेगी वो आपके लिए कहीं ना कहीं बड़ा रोल प्ले करके जा सकते हैं। लेकिन स्पिन गेंदबाजी में एक से दो ऐसे स्पिन गेंदबाज आपको मिलेंगे जो कि आपको अपनी टीम में जरूर से पिक करने हैं, उनको आप लोग बिल्कुल अवॉइड नहीं करोगे। कौन से वो स्पिन गेंदबाज रहेंगे आगे जब टीम सिलेक्शन करेंगे तब आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो वेन्यू से रिलेटेड ये चीज़ें ध्यान में रखना। हेड टू हेड की बात करें दोनों टीम्स के बीच में पिछले पाँच साल में तीन मुकाबले हुए, जहाँ पे दो गुजरात तो एक यहाँ पे सनराइजर हैदराबाद की टीम ने वोन किया। पिछले पाँच मैच के फॉर्म देखें तो जिट्टी ने दो मुकाबले जबकि सनराइजर हैदराबाद अपना सिर्फ एक ही मुकाबला विन कर पाई है। इस मैच में सबसे बड़ी जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है वो ये रखने की लास्ट मैच जिस प्रकार बल्लेबाजी हैदराबाद की टीम ने करी है ना भाई, उस प्रकार की बल्लेबाजी की एक्सपेक्टेशंस आप लोग इस मैच में करके कतई भी नहीं चलोगे, ये ध्यान में रखना, ठीक है। लास्ट मैच की बल्लेबाजी के बेस पर अगर टीम सिलेक्शन करने जाओगे ना तो इस मैच में आप लोग सबसे बड़ी गलती करोगे। बस नॉर्मली ध्यान रखो बैटिंग सरफेस रहेगा एक सौ सत्तर के आसपास के स्कोर की उम्मीद कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, उस हिसाब से अपना टीम सिलेक्शन बनाओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेफिनेटली आपकी टीम अच्छा परफॉर्म कर सकती है। अभी चलते भाई टीम सिलेक्शन के ऊपर। सबसे पहले आएंगे यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन में। पहली ऑप्शन हेनरिच क्लासेन, दूसरी ऑप्शन आपके पास में रिद्धिमान साहा की रहेगी। अब देखो नीचे आपको कोई खास ऑप्शंस नहीं मिलेगी, दोनों प्लेयर इंपॉर्टेंट प्लेयर है। क्लासेन की तो फॉर्म आपने भाई देख ही ली होगी सीजन के अंदर, शुरुआती दोनों मुकाबलों में गजब की फॉर्म दिखाई है। इवन पहले मैच में भी ऑलमोस्ट अपनी टीम को मैच को विन करवा दिया था, बट लास्ट ओवर में जाके सिर्फ चार रन से टीम नहीं कर पाई थी और हैदराबाद की टीम उस मैच को हार के गई थी। लेकिन क्लासेन की बल्लेबाजी में भाई साहब कोई कमी नहीं थी और लास्ट मैच में इनकी बल्लेबाजी देख लो आप लोग, क्या गजब की बल्लेबाजी करी थी। चौंतीस गेंद के अंदर अस्सी रन की नोट आउट पारी, पहले मैच में उनतीस गेंद के अंदर सिक्सटी थ्री रन की पारी। भाई साहब गजब की फॉर्म में ये प्लेयर आपको दिखेगा जो कि आपको ऑलमोस्ट थर्ड डाउन बल्लेबाजी देगा, मतलब तीन विकेट गिरने के बाद गजब की फॉर्म में है। फास्ट बॉलिंग के साथ साथ भैया ये एक ऐसा प्लेयर है जो कि स्पिन गेंदबाजी को भी बहुत बढ़िया तरीके से खेल सकता है, तो क्लासेन आपके लिए बिल्कुल कॉमन पिक है। रिद्धिमान साहा एक काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, लेकिन जिट्टी को ना उस प्रकार की शुरुआत अब तक नहीं मिल पाई, चाहे वो गिल की बात हो या फिर बात हो रिद्धिमान साहा की, ठीक है।
बाकी साहा एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, विकेट कीपिंग के साथ में भी आपको पॉइंट्स करके देंगे, ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे जीटी की टीम के लिए, तो वहां पे भी इनका रोल काफ़ी बड़ा रहेगा। हालांकि बल्ले के साथ में अब तक दोनों मैच में थोड़ा सा फ्लॉप ही देखने को मिले। लास्ट मैच में इक्कीस रन की पारी थी अगेंस्ट सीएसके, पहले मैच में उन्नीस रन की पारी थी अगेंस्ट एमआई, ठीक है। तो मतलब बल्लेबाजी के साथ में उतना बढ़िया स्टार्ट अब तक नहीं कर पाए, बट बयासी परसेंट सिलेक्शन है, हाई सिलेक्शन है। अगर एक परसेंट रिस्क उठा सकते हो तो ड्रॉप करके उठा लेना। बट साहा एक ऐसा प्लेयर है यार, अगर पूरे छः ओवर में बल्लेबाजी कर जाएगा ना, तीस पैंतीस चालीस रन की पारी इनकी काफ़ी इंपैक्टफुल पारी रहेगी। देखो पैंतीस चालीस रन टी ट्वेंटी मैच में मायने रखते हैं, ठीक है। तो साहा उस प्रकार का प्लेयर है कि काफ़ी जल्दी से आपको रन करके दे सकता है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन के दोनों प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बैटिंग सेक्शन के अंदर आएंगे सबसे पहले शुभमन गिल। जिस प्रकार के बल्लेबाज है, जिस प्रकार की रिसेंटली इनकी फॉर्म चल रही थी, उस प्रकार की बल्लेबाजी अब तक शुभमन गिल ने करके नहीं दिखाई है। पहले मैच में एक स्टार्ट मिला था, बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए, केवल इकतीस रन करे। दूसरे मैच की बात करूं अगेंस्ट सीएसके, सीएसके केवल ये आठ ही रन कर पाए। लेकिन भाई साहब बड़े प्लेयर है, रिस्क नहीं उठा सकते। स्मॉल लीग की टीम से तो ड्रॉप करके कतई नहीं उठाओगे। तो भाई स्मॉल लीग की टीम में तो आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट चॉइस है, चाहे आप लोग हेड टू हेड लीग खेलो, आप लोग थ्री मेंबर खेलो या फिर फोर मेंबर खेलो। गिल जैसे प्लेयर को यहाँ से अवॉइड करना मेरे हिसाब से बहुत बड़ी बेवकूफ़ी हो सकती है। और एक चीज़ बता दूं, इस वेन्यू पे, यानी कि जिस वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम के ऊपर, इस वेन्यू पे सबसे ज़्यादा जो रन्स कर रखे हैं ना वो भी शुभमन गिल ने कर रखे हैं। तेरह इनिंग के अंदर भैया सात सौ रन है इनके इस वेन्यू पे, ठीक है, जहाँ पे 63 का इनका एवरेज रहेगा, तो काफ़ी बढ़िया फॉर्म है। दूसरा भाई वेन्यू के ऊपर भी गजब के आंकड़े आपको दिखेंगे। इवन स्मॉल लीग की टीम में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की भी बढ़िया चॉइस रहेंगे। सो आप लोग गिल को अपनी team as a captaincy vice captaincy में भी ले सकते हो। आज के गिव अवे के तीन क्वेश्चन, सबसे पहले सुन लो। पहला क्वेश्चन रहेगा शुभमन गिल से रिलेटेड टोटल कितने रन करेंगे और टोटल कितने फैंटेसी पॉइंट करेंगे। दूसरा जो क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा भाई ट्रेविस हेड से रिलेटेड, ट्रेविस हेड आज के मैच में टोटल कितने रन करेंगे और टोटल कितने फैंटेसी पॉइंट करेंगे। और तीसरा जो क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा हेनरिच क्लासेन से रिलेटेड, आज के मैच में क्लासेन कितने रन करेंगे और टोटल कितने फैंटेसी पॉइंट करेंगे, ठीक है। तीनों प्लेयर के जो क्वेश्चंस रहेंगे उनके आंसर जो रहेंगे वो आपको कमेंट के अंदर करने हैं और एक ही कमेंट के अंदर आपको तीनों क्वेश्चंस का आंसर करना है। साथ में आप लोगों को हैशटैग यूज करना है Anku Rao, ये जरूर मेंशन कर लेना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर लेना। उसके बाद में बात करें डेविड मिलर की। देखो डेविड मिलर काफ़ी गजब का प्लेयर है। लास्ट मैच गुजरात की टीम को एक बढ़िया मिडल ऑर्डर के अंदर बल्लेबाजी दी थी, लेकिन भाई उसको बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए और अपना विकेट थ्रो करके गए थे। एक स्टार्ट मिला था सोलह गेंद के अंदर इक्कीस रन का। अगर वहां पे मिलर बल्लेबाजी करते कंटिन्यू तो डेफिनेटली गुजरात की टीम मैच को विन करके भी जा सकती थी, लेकिन अब तक मिलर के बल्ले से उतने कुछ खास इंपैक्टफुल पारी हमें देखने को नहीं मिली। ऑलमोस्ट आपको फोर्थ डाउन बल्लेबाजी देंगे। बस इस वेन्यू पे बात करूँ तो मिलर के आंकड़े आपको ठीक ठाक दिखेंगे, जहाँ पे मिलर ने आठ मैच में एक सौ छियासठ रन करे इस वेन्यू पे और इनका जो एवरेज रहेगा वो लगभग आपको तैंतीस के आसपास दिखेगा। सो डिफरेंशियल पिक आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा डेविड, डेविड मिलर। अपनी टीम में यूनिक ऑप्शन में आप लोग जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद में मयंक अग्रवाल से देखो मुझे उतनी कुछ खास एक्सपेक्टेशंस नहीं होती है। मयंक अग्रवाल करेंगे ओपनिंग बल्लेबाजी, जबकि अगर मैं बात करूं सनराइजर हैदराबाद के लिए तो स्टार्टिंग ओवर्स में देखो यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार आपको दिखेंगे। दूसरा यहाँ से अजमतुल्ला उमरजाई देखो टीम के लिए स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी करेंगे और दोनों काफ़ी बढ़िया और काफ़ी बढ़िया स्विंग गेंदबाज है, तो मयंक अग्रवाल के विकेट जाने के चांसेस कहीं ना कहीं बन सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं। बाकी अगर आपको लग, लगता है कि भाई भुवनेश्वर या फिर अजमतुल्लाह उमरज़ई स्टार्टिंग में विकेट नहीं निकाल पाएंगे, सो आप लोग फिर अपनी टीम के अंदर मयंक अग्रवाल को यहाँ से एज ए डिफरेंशियल चॉइस में रखो, क्योंकि अट्ठाईस परसेंट सिलेक्शन है, बढ़िया डिफरेंशियल पिक आपके लिए हो सकते हैं। बट मुझे उतनी कुछ खास एक्सपेक्टेशंस इनसे नहीं रहेगी, सो मैं फिलहाल अपनी टीम में पिक नहीं करूँगा। ट्रेविस हेड मेरे फेवरेट प्लेयर, लास्ट मैच जैसे ही भैया प्लेइंग इलेवन अनाउंस हुई थी मैंने टेलीग्राम पे आपको अपडेट दे दिया था कि ट्रेविस हेड को कतई भी आप लोग अपनी टीम से ड्रॉप मत करना। दूसरी चीज़ बोली थी कि भाई डिफरेंशियल पिक में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे जरूर रखोगे, वो मैसेज अभी भी आपको Telegram Channel पर मिल जाएगा, जाके चेक भी कर सकते हो, ठीक है। मेरे फेवरेट प्लेयर है, लास्ट मैच भाई साहब इसी प्लेयर की बदौलत देखो हैदराबाद की टीम ने ना काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी करी थी और ओपनिंग बल्लेबाजी करने उतरे। अब तक एक ही मैच खेला हैदराबाद की टीम के लिए और लास्ट मैच अगर आपने देखा होगा तो भाई डेफिनेटली ट्रेविस हेड ने क्या गजब की वो पारी खेली थी, चौबीस गेंद के अंदर बासठ रन की, ठीक है। मेन मान के चलो ये प्लेयर बस छह ओवर बल्लेबाजी कर दे, आपका काम करके निकल जाएगा, तो बढ़िया चॉइस है। इवन डिफरेंशियल पिक में एक बार फिर से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में ट्राई करोगे। साई सुदर्शन मेरा फेवरेट रहेगा, हमेशा आपको बोला भाई फिर से मैं अपनी टीम में बैक करूंगा, वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे। लास्ट मैच में भी शुरुआत मिला था बट वही है कि तीस पैंतीस रन करके ना फिर अपना विकेट थ्रो करके जाते हैं, तो वो इनके साथ में थोड़ा सा मुझे इशू इस सीजन देखने को मिला है। बाकी अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में बल्लेबाजी करें और टीम को एक बढ़िया स्टार्ट के साथ में भाई अपनी पारी को बड़ी पारी में कन्वर्ट करें तो डेफिनेटली गुजरात बहुत बेहतर परफॉर्म कर पाएगी। पहले मैच में भी पैंतालीस रन का स्टार्ट मिला, विकेट थ्रो करके चले गए। दूसरे मैच में भी सैंतीस रन का स्टार्ट मिला, फिर से अपना विकेट थ्रो करे गए। एटलीस्ट इस पारी को कम से कम साठ सत्तर रन की पारी में कन्वर्ट तो ये जरूर कर सकते थे। मेरे फेवरेट प्लेयर है, वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे, मैं अपनी टीम में जरूर बैक करूंगा। साई सुदर्शन की फॉर्म इस वेन्यू पे भी काफ़ी बढ़िया दिखेगी, जहां पे सात इनिंग के अंदर इन्होंने तीन सौ छब्बीस रन कर रखे हैं, फोर्टी सिक्स के आसपास इनका एवरेज है, तो गजब की फॉर्म है। उसके बाद में नीचे आओगे विजय शंकर से उतनी कुछ खास एक्सपेक्टेशंस नहीं रहेगी, बट एक चीज़ बोलूँगा, अगर आप लोग अपनी टीम में बहुत बड़ा रिस्क उठा सकते हो ना तो आप लोग विजय शंकर को अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई करो, बाकी मैं उतना प्रेफर नहीं करूँगा, ये ध्यान में रखो। लेकिन शंकर जैसे प्लेयर भाई एक आध मैचेज में चलेंगे और उसी मैच में आपके लिए डिफरेंशियल हो सकते हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान देना। अभिषेक शर्मा के साथ में बॉस इस मैच में दुनिया दौड़ेगी, क्योंकि लास्ट मैच में तो अभिषेक ने भी भाई कोई कसर नहीं छोड़ी थी बल्लेबाजी के अंदर, कमाल की पारी थी वो और लगातार हिटिंग करती ट्रेविस हेड के साथ में मिलकर ना गजब की पारी थी अभिषेक शर्मा की, ठीक है। लेकिन इस मैच में सबसे बड़ी जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है वो यही रहेगी कि भाई आज के मैच में रिस्क कहाँ उठाओगे, या तो आप लोग अभिषेक शर्मा पर रिस्क उठाओगे ड्रॉप करके, या आप लोग यहाँ से रिस्क उठाओगे भाई रिद्धिमान साहा पे, ठीक है। तो मैं आज के मैच में बड़ा रिस्क उठाऊंगा अभिषेक को अपनी टीम से ड्रॉप करके। क्यों ड्रॉप करूंगा? क्योंकि देखो वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे, अगर शुरुआती विकेट जल्दी गिरता तो ये जल्दी बल्लेबाजी करने आएंगे, अगर मान लीजिए शुरुआती ओवर में विकेट नहीं भी गिरता, मिडल में ये बल्लेबाजी करने उतरेंगे, वन डाउन इनका बल्लेबाजी ऑर्डर रहेगा और फिर मिडल में गेंदबाजी कौन करेंगे, मिडल में गेंदबाजी करेंगे पैट सॉरी गुजरात की टीम की साइड से राशिद खान करेंगे, यहाँ से मोहित शर्मा करेंगे, जहाँ पे स्पिन गेंदबाजी के अंदर राशिद से बढ़िया स्पिन गेंदबाज आपको नहीं मिलेगा, और मिडल के अंदर मोहित जहाँ पे स्लोअर वंस का काफ़ी बढ़िया यूज करेंगे, तो वहाँ पे विकेट जाने के चांसेस कहीं ना कहीं बन सकते हैं। सो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ से देखो मैं फिलहाल अभिषेक को टीम से ड्रॉप करके रिस्क उठाना चाहूँगा।
लेकिन अगर आप लोग सेफली खेलने वाले बंदे हो सो आप लोग अपनी टीम में बिल्कुल जा सकते हो अभिषेक शर्मा के साथ में। ये चॉइस अपनी आप, आपकी अपनी रहेगी, मैं अपने रिस्क पे ड्रॉप करके चलूंगा। अब्दुल समद जैसे प्लेयर है, मुझे उतनी कुछ खास उम्मीदें नहीं रहेंगी। ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर आएंगे, एडन मार्करम लास्ट मैच में एक बढ़िया पारी थी क्योंकि भाई हैदराबाद के टॉप के चार प्लेयर ने तो कमाल की परफॉर्मेंस करी ही थी। उसके बाद में अजमतुल्ला उमरजाई, देखो ये दो प्लेयर कॉमन पिक्स है जहाँ पे अजमतुल्ला उमरजाई आपको तीन से चार ओवर गेंदबाजी भी देंगे, फोर्थ डाउन आपको बल्लेबाजी भी देंगे। बल्लेबाजी में कुछ खास इंपैक्ट नहीं छोड़ पाए लास्ट मैच, तो गेंदबाजी में भी उतना कुछ कमाल ये नहीं कर पाए। हालांकि इनकी गेंद पे कैच ड्रॉप भी हुआ था बट उसमें गेंदबाज की गलती नहीं है। तीन चार ओवर मिल जाएंगे, बल्लेबाजी मिल जाएगी, इंपॉर्टेंट चॉइस रहेंगे। सो स्मॉल लीग के लिए तो बेहतर चॉइस है, दोनों प्लेयर आपके लिए बढ़िया चॉइस बन के जा सकते हैं। तेवतिया के साथ में देखो टीम गेंदबाजी उतना नहीं करवा रही है तो वो थोड़ा सा इशू रहेगा, तो सिर्फ बल्लेबाजी बेस पे मैं इनको टीम में प्रेफर नहीं करूंगा। शहबाज अहमद के साथ में जा सकते हो जो कि स्पिन गेंदबाजी देंगे और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करेंगे। सो आप लोग अपनी टीम में रिस्क उठा के as a trump card player try करना चाहो कर सकते हो, चॉइस आपकी अपनी रहेगी। बॉलिंग सेक्शन के अंदर देखोगे सबसे पहले यहाँ से भैया राशिद खान रहेंगे, पैट कमिंस को मैं ट्राई करूंगा because इनके चार ओवर मेन रहेंगे। लास्ट मैच में भी दो विकेट निकाल के लेके गए थे। राशिद की लास्ट मैच में पिटाई तो हुई थी, चार मैच के चार ओवर के अंदर फोर्टी नाइन के समथिंग इन्होंने रन दिए, लेकिन राशिद जैसे प्लेयर को भाई ड्रॉप तो कभी भी नहीं कर पाओगे। पैट कमिंस चार ओवर मिलेंगे, मोहित चार ओवर देंगे और मोहित काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। इवन फर्स्ट गेंदबाजी में तो मान के चलो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because death के अंदर भी गेंदबाजी करेंगे और स्लोअर वंस का काफ़ी बढ़िया यूज करेंगे और नरेंद्र मोदी स्टेडियम की बाउंड्रीज थोड़ा बड़ी रहेगी तो कहीं ना कहीं उसका प्रॉपर बेनिफिट इनको मिल सकता है। भुवनेश्वर देखो लास्ट मैच में काफ़ी पिटाई हुई थी भाई और हर गेंदबाज की पिटाई हुई थी, लेकिन भुवनेश्वर को विकेट नहीं मिले। इस मैच में डिफरेंशियल पिक में स्टार लगा के चलना, स्पेशली कब जब सनराइजर हैदराबाद की टीम इस मैच में पहले गेंदबाजी करने उतरेगी। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ भाई उसके ऊपर थोड़ा ध्यान देना, ठीक है। अगर सनराइजर हैदराबाद इस मैच में पहले गेंदबाजी करती है, मेनली आप लोग भुवनेश्वर को अपनी टीम में एज ए डिफरेंशियल ट्राई करोगे, ठीक है। सेकंड गेंदबाजी में फिर भी ड्रॉप करके दो परसेंट चार परसेंट रिस्क उठा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में टी नटराजन अगर खेलेगा इंपॉर्टेंट बन जाएगा। क्यों बन जाएगा? क्योंकि ये भी एक ऐसा प्लेयर है जो कि स्लोअर वंस का बहुत ही बढ़िया यूज कर सकता है। लास्ट मैच टीम ने उमरान मलिक को चांस दिया, हो सकता है इस मैच में उमरान आपको बाहर जाते हुए देखे because इन्होंने सिर्फ एक ही ओवर गेंदबाजी करी थी, ठीक है। और टीम अगर टी नटराजन को वापसी करवाएगी तो नटराजन आपके लिए एक बेहतर विकल्प बन जाएंगे। स्लोअर वंस का बढ़िया यूज करेंगे, विकेट टेकिंग गेंदबाज बन के जा सकते हैं। उमेश की फॉर्म उतनी बढ़िया नहीं है, लास्ट मैच दो ओवर करे सत्ताईस रन पड़े, टीम ने पूरे ओवर गेंदबाजी नहीं करवाई। यहाँ से मयंक मार्कंडे मेरी पहली चॉइस, पहले मैच में भी डिफरेंशियल पिक आपको बोला था, दो विकेट निकाल के लेके गए। लास्ट मैच में तो भाई देखो सभी गेंदबाजों की पिटाई हुई थी, सिर्फ आप लोग मयंक मार्कंडे को अकेले दोष नहीं दे सकते, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ थी कि लास्ट मैच पिटाई होने के बाद में भी इस प्लेयर ने चार ओवर पूरे करे थे। तो 11 परसेंट सिलेक्शन में एक बढ़िया डिफरेंशियल पिक आपको मिलेंगे, अपनी टीम में बैक करके चल सकते हो। उनादकट जहाँ पे स्लोअर वंस का बढ़िया यूज कर सकते हैं। स्पेंसर जॉनसन फर्स्ट गेंदबाजी में मोस्ट इंपॉर्टेंट, हालांकि शुरुआती ओवर में भाई इनकी पिटाई काफ़ी बढ़िया होती है और डेथ के मुझे उतने कुछ खास गेंदबाज नहीं लगते, बट पहले गेंदबाजी अगर करेगी यहाँ पे गुजरात टाइटंस की टीम, सो आप लोग अपनी टीम में बैक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। रवि साई किशोर आपको ऑलमोस्ट तीन ओवर लास्ट मैच गेंदबाजी करके देखे गए थे, ये भी एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज रहेंगे, सो आप लोग अगर इनके साथ में जाना चाहो तो जा सकते हो। देखो गेंदबाजी में विकल्प आपको बहुत मिलेगी। सबसे पहले रवि साई किशोर रहेंगे, जहां से भाई स्पेंसर जॉनसन रहेंगे, जयदेव उनादकट रहेंगे तीसरी ऑप्शन, मयंक मार्कंडे आपके पास में चौथी ऑप्शन है, ठीक है।
अब इन चार से पाँच प्लेयर में से आप लोग भुवनेश्वर कुमार को भी ट्राई कर सकते हो। मतलब पांच प्लेयर की ऑप्शन आपको मिलेगी, उनमें से आप लोग सिर्फ यहाँ पे चार ही प्लेयर को बैक कर पाओगे। अगर आपको ज़्यादा गेंदबाज पिक करके चलने, आप लोग यहाँ से भाई गेंदबाज बैटिंग सेक्शन से थोड़ा सा रिस्क आपको फिर उठा के चलना पड़ेगा, तो वो थोड़ा सा ध्यान देना। बाकी अगर मैं गेंदबाजी के अंदर भी बात करूँ तो मोहित शर्मा जो रहेंगे वो इस वेन्यू पे सबसे ज़्यादा विकेट निकालने वाले गेंदबाज है, जहाँ पे आठ इनिंग के अंदर इन्होंने टोटल बाईस विकेट भी निकाल रखे हैं, ठीक है। उसके बाद में मोहम्मद शमी का नाम था जो कि अभी आपको नहीं दिखेंगे गुजरात के लिए खेलते हुए। दूसरे नंबर पर नाम आएगा भाई साहब राशिद खान का, ठीक है, ग्यारह इनिंग के अंदर चौदह विकेट इनके नाम है। उसके बाद में नूर का नाम है, लेकिन नूर शायद आपको इस मैच में ना दिखे। भुवनेश्वर की बात करें ना तो भुवनेश्वर के गजब के आंकड़े आपको बताऊं, इस वेन्यू पे भुवनेश्वर ने एक मैच में गेंदबाजी करवाई है जहाँ पे इनके नाम पांच विकेट है, ठीक है। क्यों डिफरेंशियल हो सकते हैं शायद अब आप लोग वो चीज़ समझ पाओगे। उसके बाद में पैट कमिंस ने दो मैच में पांच विकेट इस वेन्यू पे निकाले हैं, तो ये कुछ आपको गेंदबाजों के आंकड़े देखने को मिलेंगे। स्पिन गेंदबाजी लेना चाहो स्पिन के साथ में जा सकते हो, भुवनेश्वर को लेना चाहो भुवनेश्वर को रख लो। मैं यहाँ से फिलहाल अपनी टीम में बैक करके चलूँगा मयंक मार्कंडे को, ठीक है। तो मेरी अब जो ग्यारह प्लेयर की टीम है वो बन के क्रिएट हो चुकी है, जो कि मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। अपने अकॉर्डिंग कोई भी चेंजेस करना चाहो तो भाई कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। ये मेरी एक डेमो टीम आप लोग मान के चलना, क्योंकि भाई आफ्टर टॉस एक से दो चेंजेस इस टीम में करने पड़ सकते हैं, तो ये चीज़ तो टॉस के ऊपर टोटली डिपेंड करेगी, आप लोग मान के चलना, ठीक है। तो कोई भी चेंज करूंगा Telegram Channel पर आपको टॉस के बाद में अपडेट कर दूंगा। कमेंट सेक्शन में जाओगे सबसे ऊपर पिंड कमेंट है, लिंक आपको मिल जाएगा, क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। Captaincy vice captaincy Shubman Gill बढ़िया विकल्प है, हेनरिच क्लासेन बढ़िया विकल्प रहेंगे, ट्रेविस हेड आपके लिए सेफ ऑप्शन है, राशिद खान को ट्राई कर सकते हो। तो ये तीन से चार प्लेयर मेरे अकॉर्डिंग टोटली सेफ ऑप्शन रहेगी अगर आप लोग एक परसेंट भी रिस्क नहीं उठाना चाहो। डिफरेंशियली अगर आपको ट्राई करना है अजमतुल्लाह उमरज़ई को ट्राई करो, साई सुदर्शन को ट्राई करो, यहाँ से आप लोग ट्राई कर सकते हो मोहित शर्मा को। देखो ये जो तीन प्लेयर रहेंगे ये मेरी यूनिक यानी कि ट्रम्प कार्ड प्लेयर रहेंगे as a captain vice captain. तो अगर आपको थोड़ा सा अलग चीज़ें ट्राई करनी है, इन तीन में से किसी एक को कैप्टन या फिर एक को वाइस कैप्टन अपनी टीम में करके चल सकते हो। बाकी सेफ ऑप्शंस मैंने आपको बता दी, उनको आप लोग अपनी team as a safe option में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।